पिछली कड़ी में हमने चर्चा की थी कि चौसा की पराजय के बाद हुमायूं आगरा लौट आया। आगरा में चारों भाई अर्थात हुमायूं, कामरान, अस्करी तथा हिंदाल आपस में मिले तथा आगे की रणनीति पर विचार करने लगे। हुमायूं चाहता था कि चारों भाई मिलकर बाबर द्वारा स्थापित मुगलिया सल्तनत की रक्षा करें, किंतु हुमायूं के तीनों भाई हुमायूं पर विश्वास नहीं करते थे और स्वयं बादशाह बनने का स्वप्न देख रहे थे। इसलिए हुमायूं के किसी भी भाई ने हुमायूं का साथ नहीं दिया। मिर्जा कामरान लाहौर चला गया, मिर्जा हिंदाल अलवर चला गया तथा मिर्जा अस्करी आगरा में ही रह गया। जबकि हुमायूं 13 मार्च 1540 को नब्बे हजार सैनिक लेकर कन्नौज के लिए रवाना हुआ। चौसा की विजय के बाद शेर खां ने स्वयं को बनारस में स्वतंत्र शासक घोषित कर दिया और सुल्तान ए आदिल की उपाधि धारण की। अफगान सेना ने Bengal को फिर से जीत लिया और वहां के मुगल गवर्नर जहांगीर कुली खां की हत्या कर दी। अब शेर खां ने भारत विजय की योजना बनाई। उसने अपने पुत्र कुतुब खां को यमुना नदी के किनारे किनारे आगरा की ओर बढ़ने का आदेश दिया और स्वयं एक सेना के साथ कन्नौज के लिए चल पड़ा। कुतुब खां का कालपी के निकट मुगल सेना से भीषण संघर्ष हुआ, जिसमें कुतुब खां परास्त हुआ और मारा गया। हुमायूं ने गंगा नदी से पहले ही अपना शिविर लगा दिया और वह शेर खां की गतिविधि पर बारीकी से दृष्टि रखने लगा। शेर खां अपने सेनापति खवास खां की प्रतीक्षा कर रहा था, जिसे Bengal विजय के लिए भेजा गया था। जब खवास खां कन्नौज आ गया, तब शेर खां युद्ध करने के लिए तैयार हो गया। यह हुमायूं की अदूरदर्शिता थी कि उसने खवास खां के आने से पहले ही शेर खां पर हमला नहीं किया। यदि हुमायूं ऐसा कर सकता तो उसे शेर खां की आधी सेना से ही लड़ना पड़ता, किंतु हुमायूं में दूरदृष्टि का अभाव था और वह रणनीति बनाने के मामले में बिल्कुल ही अनाड़ी सिद्ध हुआ था। वह युद्ध का स्थान और समय तय करने का अवसर अपने शत्रु को दे रहा था, जो कि रणनीति की दृष्टि से सही नहीं है। गंगा जी के एक ओर शेर खां का शिविर था और गंगा जी के दूसरी ओर मुगलों का शिविर था। दोनों शिविरों के बीच तेईस मील की दूरी थी।
अप्रैल 1540 में हुमायूं की सेना ने गंगाजी को पार करके गंगाजी से तीन मील आगे जाकर बिलग्राम के निकट अपना शिविर स्थापित किया। मुगलों की सेना अफगान सेना की अपेक्षा कुछ निचले स्थान में थी। 15 मई 1570 को बड़ी भारी वर्षा हुई, जिसके कारण हुमायूं का शिविर वर्षा के पानी से भर गया। हुमायूं ने चौसा के युद्ध से सबक लेते हुए अपनी सेना को ऊँचे स्थान पर ले जाने का प्रयत्न किया, किंतु यही वह क्षण था जिसकी प्रतीक्षा शेर खां को थी। जब मुगल सेना अपना शिविर स्थल बदलने में व्यस्त थी, तब शेर खां मुगल सेना के दोनों पक्षों, अर्थात दाएँ और बाएँ तरफ़ से टूट पड़ा। इस कारण इस बार भी हुमायूं को अपनी तोपें तथा बंदूकें चलाने का अवसर नहीं मिल सका। हुमायूं और उसके सेनापति मिर्ज़ा हैदर ने आनन फानन में मोर्चा संभाला तथा अपने सैनिकों को युद्ध करने के आदेश दिए। किंतु तब तक ऐसी अफरा तफरी मच गई कि मुगल सेना कुछ करने की स्थिति में नहीं रह गई। मिर्ज़ा हैदर ने लिखा है कि एक गोली तक नहीं चलाई गई। गोला बारूद का कतई काम नहीं पड़ा। अफगानों का आक्रमण ऐसा भयंकर था कि मुगलों के छक्के छूट गए और वे युद्ध स्थल से भाग निकले। भगदड़ के कारण शिविर के असैनिक कर्मचारी भेड़िया धसान के समान सैनिकों के सामने आ गए, जिससे सैनिकों को रोके रखने के हुमायूं के सारे प्रयत्न निष्फल हो गए। हुमायूं को भी लाचार होकर आगरा की तरफ़ भागना पड़ा। बड़ी कठिनाई से वह नदी पार कर सका। उसके बहुत से आदमी नदी में डूब गए और बहुत कम लोग हुमायूं के साथ रह गए। रास्ते में मैनपुरी ज़िले में भोगांव के लोगों ने हुमायूं के दल पर आक्रमण कर दिया, जिसके कारण हुमायूं के प्राण संकट में पड़ गए। किंतु हुमायूं वहाँ से भी जीवित बच निकलने में सफल रहा। भारत के इतिहास में इस युद्ध को कन्नौज अथवा बिलग्राम का युद्ध कहते हैं। बाबर ने तोपों और बंदूकों के बल पर सिंधु नदी से लेकर गंगा जी के अंतिम छोर तक का भारत जीता था, किंतु हुमायूं ने बिना कोई तोप और बंदूक चलाए इस विशाल क्षेत्र की बादशाहत गंवा दी। हुमायूं एक कुशल योद्धा एवं अनुभवी सेनापति था। ग्यारह साल की आयु से ही उसने युद्धों में भाग लेना तथा युद्धों का नेतृत्व करना आरंभ कर दिया था। फिर हुमायूं एक अदने से जागीरदार के बेटे शेर खां से कैसे परास्त हो गया, इस बात पर विचार करना आवश्यक है।
हालाँकि इतिहासकारों ने हुमायूं की विफलता के कई कारण बताए हैं, किंतु उनमें से कुछ प्रमुख कारण इस प्रकार से हैं। हुमायूं की विफलता का सबसे बड़ा कारण उसके भाइयों की गद्दारी को माना जा सकता है। जब भी हुमायूं किसी युद्ध पर जाता था, तभी उसका कोई न कोई भाई सल्तनत के किसी न किसी हिस्से को दबाने का प्रयास करता था। इस कारण पंजाब हुमायूं के हाथ से निकल गया और हुमायूं पंजाब से मिलने वाले राजस्व एवं सैनिकों से वंचित हो गया। मोहम्मद जमान मिर्जा, मोहम्मद सुल्तान मिर्जा, मेहंदी ख्वाजा आदि तैमूर वंशी मिर्जा बाबर के सहयोगी रहे थे तथा स्वयं को बाबर के समान ही मुगलों के तख्त का अधिकारी समझते थे। उन्होंने भी हुमायूं के साथ गद्दारी की तथा गुजरात के शासक बहादुर शाह से जाकर मिल गए। इस कारण हुमायूं की सल्तनत की शक्ति का वास्तविक आधार खिसक गया। हुमायूं को एक साथ ही बहादुर शाह और शेर खां से युद्ध लड़ने पड़े। इस कारण हुमायूं को अपनी शक्ति को एक स्थान पर केंद्रित करने की बजाय दो स्थानों में बांटना पड़ा। हुमायूं स्वयं भी कुछ विलासी हो गया था, जिसके कारण वह समय पर कार्यवाही नहीं कर पाता था और न दूरदृष्टि रखते हुए अपनी ओर से कोई रणनीति बना पाता था। हुमायूं की धर्मांधता भी उसके विफल रहने का बहुत बड़ा कारण थी। जब मेवाड़ की राजमाता ने हुमायूं को राखी भेजकर मित्रता का हाथ बढ़ाया था, तब हुमायूं बहादुर शाह द्वारा गढ़ी गई Jehad की राजनीति में फंसकर रह गया और उसने शक्तिशाली मेवाड़ियों की मित्रता का अवसर हाथ से खो दिया। यदि हुमायूं ने मेवाड़ियों को अपना मित्र बनाया होता तो संभव है कि हुमायूं को मेवाड़ियों की वैसी ही सहायता मिली होती जैसी सहायता उसे राजा वीरभान बघेला से मिली थी और उसके प्राण बचे थे। बिलग्राम के युद्ध में विजयी होने के बाद शेर खां ने शेर शाह की उपाधि धारण की। अपने नाम का खुतबा पढ़वाया और अपने नाम की मुद्राएँ चलवाईं। यही कारण है कि आगे के इतिहास में शेर खां को shershah suri कहा गया। अगली कड़ी में देखिए, अपने परिवार की औरतों को मार डालना चाहता था हुमायूं। कृपया इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एवं शेयर करें। धन्यवाद।